Hello good morning to all class six के बच्चे uh, जो हिंदी पढ़ते हैं। पार्ट सात के बाद आज हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं कविता आठ, कर्मवीर। और इस कविता की रचना करने वाले जो कवि हैं, जो पोएट हैं, वो है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। कर्मवीर के बारे में हमने आपको उस दिन थोड़ा पढ़ाया था, आज थोड़ा सा हम आपको इसके बारे में और बता दें। यहाँ पर सबसे पहले है पठन पूर्व बोध, भाव बोध और जीवन मूल्य बोध। हमने आपको पठन पूर्व बोध का बताया था कि कर्मवीर जो होते हैं वो अपनी मेहनत से और अपने दृढ़ संकल्प से किसी भी चुनौतियों का सामना करने से पीछे नहीं हटते। तो चलिए शुरू करते हैं। कर्मठता उन्नति का मूल मंत्र है। कर्मवीर मनुष्य विघ्न बाधाओं को, यानी कि रुकावटों को, उनकी परवाह किए बिना सदा चुनौतियों को स्वीकार करते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने कर्मों की निशानी इतिहास के पन्नों में सदा सदा के लिए छोड़ जाते हैं। <clears throat> इनके बनाए आदर्श दूसरों के लिए प्रेरणा के स्रोत होते हैं। भावबोध में देखिए, इस कविता में कवि ने, यानी अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी ने कर्मवीरों की विशेषताओं का, उनकी खासियत, उनकी क्वालिटीज का उल्लेख किया, जिक्र किया। वे दृढ़ निश्चयी, कर्मठ, साहसी, दूसरों के लिए अनुकरणीय, समय के पाबंद और कठिनाइयों का मनोबल के साथ मुकाबला करने वाले होते हैं। और इसका बहुत ही महत्वपूर्ण भाग है जीवन मूल्य बोध। यानी कवि ये कहता है कि इस कविता से, यानी कि कविता आठ कर्मवीर से, आपने अपने जीवन का मूल्य, अपने जीवन की अहमियत और मनुष्य का जो ये जीवन है, इस कविता के माध्यम से आप अपने जीवन में क्या बदलाव चाहते हैं और आपने क्या सीखा, अपने जीवन से क्या प्रेरणा ली। विद्यार्थियों को कर्मवीर व कर्मठ बनाने के लिए प्रेरित करना है। बाधाओं से न घबराकर जीवन में आगे बढ़ते जाना है। कठिन कार्यों को भी पूरे उत्साह के साथ करना, समय व्यर्थ न गंवाना, काम से जी न चुराना आदि के बारे में कवि ने इस कविता में बल दिया है, बताया है। तो शुरू करते हैं कविता हमारी। यहां से है, देख कर बाधा विविध बहु विघ्न घबराते नहीं, रह भरोसे भाग्य के दुख भोग पछताते नहीं। कवि कहते हैं किसी भी रुकावटों से पीछे नहीं हटते और अपनी किस्मत के भरोसे नहीं रहते। <clears throat> काम कितना ही कठिन हो किंतु उकताते नहीं, कोई भी मुश्किल काम हो उनसे पीछे नहीं हटते। भीड़ में चंचल बने जो वीर दिखलाते नहीं। हो गए एक आन में उनके बुरे दिन भी भले, सब जगह सब काल में वे ही मिले फूले फले।
कवि कहता है, आज करना है जिसे करते हैं उसे ही, आज ही सोचते कहते हैं जो कुछ कर दिखाते हैं वही। कवि कहता है, कर्मवीर मनुष्य जो होते हैं, किसी भी काम को कल परसों या आगे आने वाले समय पर नहीं छोड़ते। जो काम उन्हें आज करना है, वो आज ही उसे खत्म कर देते, समाप्त कर देते हैं। मानते जी की हैं, सुनते हैं सदा सबकी कही, जो मदद करते हैं अपनी इस जगत में आप ही। कर्मवीर अपने मेहनत और अपने साहस और अपने दृढ़ निश्चय और अपने आत्मबल पर विश्वास करते हैं और इस जगत में अपने आप ही वो किसी की मदद नहीं चाहते, खुद ही अपने कामों को पूरा कर लेते हैं। भूल कर वे दूसरों का मुँह कभी तकते नहीं, कौन ऐसा काम है वे जिसे, जिसे कर सकते नहीं। जो कभी अपने समय को यूँ बिताते नहीं, काम करने की जगह बातें बनाते नहीं। कर्मवीर समय को ऐसे ही व्यर्थ गंवाते नहीं और काम करने की जगह पर वो कोई भी बातें नहीं बनाते, अपने काम पर ही ध्यान देते हैं। आज कल करते हुए जो दिन गंवाते हैं नहीं, यत्न करने से कभी जी को चुराते हैं नहीं। कोशिश करने से वो के लिए, कोशिश करने से वो पीछे नहीं हटते और आज कल परसों करते हुए वो समय को गंवाते नहीं और जो काम उन्हें करना है उस पर ही वो अपना ध्यान लगाते हैं। बात है वो, बात है वो कौन जो होती नहीं उनके लिए, वे नमूना आप बन जाते हैं औरों के लिए। कोई भी बात, कोई भी काम उनके लिए मुश्किल, कठिन नहीं होता है। और एक बार कर्मवीर जो लोग होते हैं, कर्मवीर लोग होते हैं जो, ऐसे मनुष्य किसी भी काम को करने से पीछे नहीं हटते, ठीक है, अपने मेहनत और अपने आत्मबल, ठीक है, अपने विश्वास के बल पर वे दूसरों के लिए एक नमूना, एक उदाहरण, एक प्रेरणा बन जाते हैं। ऐसे काम कर जाते हैं जीवन में, इतिहास के पन्नों पर कुछ इस तरह से वो छाप छोड़ जाते हैं कि आगे आने वाली जो पीढ़ी होती है उनके लिए वो एक मार्गदर्शन साबित कर देते हैं। और ऐसे ही लोगों के मार्ग पर चलकर ही जीवन, मनुष्य जो है अपने जीवन को सफल बनाते हैं। ठीक है, तो दूसरों के लिए एक नमूना, एक स्रोत, एक प्रेरणा बन जाते हैं। इनसे हमें एक इबरत मिल जाती है, एक सीख मिल जाती है, जिससे कि हम अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए अपने मार्ग पर चलते रहें और आगे जाकर अपने लक्ष्य को, अपने मकसद को प्राप्त कर लें। ठीक है, तो ये कुछ इस प्रकार की कविता है, आपको मैंने बता दिया, समझा दिया, इनको आपने पढ़ते रहना है, ठीक है, समझते भी रहना, ठीक है, धन्यवाद।